हेलो दोस्तों, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे ही होंगे। मैं मोनिका अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। तो ये देखिए, मोनिकाज होम किचन में क्या बन रहा है। मोनिकाज होम किचन में बन रहा है बहुत tasty healthy lunch dinner thali. आप कुछ भी बोल सकते हैं, लंच में भी बना सकते हैं, special डिनर में भी बना सकते हैं। <coughs> सॉरी गाइस। तो ये देखिए, मैंने बनाए हेल्दी आटे के नान, छोले की सब्जी और फ्राई मिर्ची, ये सब मैंने बना के रेडी कर लिया है। तो ये देखिए, मैंने छोले पहले ही भिगोने रख दिए थे, भीगने मतलब सोख होने। ये देखिए फूल चुके हैं अच्छे से, चार से पाँच घंटे इसको सोख होने रख दिया था मैंने गर्म पानी डाल के। तो चलिए इनको कुकर में ट्रांसफ़र कर लेते हैं, क्योंकि हमें इनको बॉईल करना है। तो ये देखिए, मैंने सारे ही ये ट्रांसफ़र कर लिए हैं। थोड़ा सर्दी की वजह से ना ऐसे गला थोड़ा सा ख़राब हो चुका है, क्योंकि सर्दी दिल्ली में बहुत ज़्यादा पड़ रही है। तो ये देखिए, मैंने इसमें गर्म पानी थोड़ा सा ऐड कर दिया। मेरे पास था केतली में, तो मैंने गर्म पानी ऐड कर दिया है। और एक ये टी बैग भी रखा था, मैंने इसका पोटली टाइप का बना लिया, मैं दिखा रही थी आपको, तो मैंने ये भी इसमें ऐड कर लिया है। और अभी हम इसमें डालेंगे नमक, नमक और थोड़ा सा एक पिंच बेकिंग सोडा इसमें डाल देंगे, जिससे कि अच्छे से फूल जाएंगे। कभी कभी मैं डाल देती हूँ, कभी कभी नहीं भी डालती हूँ। ऐसा ज़रूरी नहीं कि हर बार मैं छोले बना रही हूँ तो इसको डालूँगी। आज थोड़ा सा special बना रही थी तो इसीलिए मैंने इसको डाल दिया, थोड़ा और सॉफ्ट हो जाएंगे। ऐसे अगर एक दो विसिल एक्स्ट्रा लगा लो तो तभी भी ये बन जाते। देखिए, एक पिंच मैंने सोडा इसमें ऐड कर दिया है। और अभी इसकी लिड लगाकर इसमें पाँच से छः विसल आने तक इसको अच्छे से हम बॉईल कर लेंगे छोले। चलिए गैस चालू कर देते हैं और इसको रख देते हैं विसल आने के लिए। इसके बाद हम इसको पकने देते हैं। जब तक इसमें विसल आते तो आगे की अपनी तैयारी कर ले। तो हम बना रहे हैं आटे के हेल्दी नान। हम आज इसमें कोई मैदा वगैरह यूज़ नहीं करेंगे, हम सिंपल इसको गेहूं के आटे से बनाएंगे। और बिलीव मी गाइस, आप मेरा विश्वास कीजिए, बहुत टेस्टी ये नान बनते हैं। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आप ये किसी फेस्टिवल पे बना सकते हैं या फिर कोई गेस्ट आपके पास घर में आ रहा है तभी भी आपको बना आप इसको बना सकते हैं। किसी भी तरीके से आपको बना आप इसको बना सकते हैं, बहुत टेस्टी ये लगते हैं। तो मैंने इसके लिए ना ये डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है, डेढ़ कप सॉरी डेढ़ कप नहीं, डेढ़ कटोरी, वन एंड हाफ कटोरी मैंने इसमें ये लिया है। और चार से पाँच चम्मच इसमें हम दही डाल देंगे। ये रूम टेम्परेचर पे दही है, ठंडा दही हमें नहीं लेना है। तो ये रूम टेम्परेचर वाला दही है, तो मैंने चार चम्मच इसमें वो भी ऐड कर दिया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे नमक, थोड़ा सा चीनी, हल्का सा मिठास के लिए। देखिए एक छोटा चम्मच मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है।
और हल्का सा आधी छोटी चम्मच मैं इसमें चीनी ऐड करूँगी, शुगर पाउडर ऐड कर देंगे और थोड़ा सा देसी घी। ये देखिए, ये घी थोड़ा सा जम गया था तो मैं इसको मेल्ट करने रख रही थी। पहले देखा कि इसको डालना है तो ये तो मेल्ट करना पड़ेगा, तो इसको मेल्ट कर रही थी, तब तक आगे का काम कर लेते हैं। तो हम बेकिंग सोडा ले लेते हैं और एक पिंच एक पिंच के जितना ज़्यादा हमें इसमें सोडा वगैरह का यूज़ नहीं करना है, बस थोड़ा ही हमें यूज़ करना है। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ इसको, देखिए कितना सा मैंने लिया है ना, बस एक चुटकी भर इसको लेना है। और ये देखिए घी भी हमारा मेल्ट हो गया है, तो अभी इसमें भी चार से पाँच चम्मच हम घी डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो ये देखिए मैंने अभी इसमें चीनी, डब्बे में चीनी भी ख़त्म हो गई थी, तो ये भी मुझे फिल करनी है, तो लास्ट में देखा। फिर अभी इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर देते हैं, जो भी हमने चीज़ें ली हैं, घी, दही, चीनी, नमक, बस इन सबको मिक्स कर देते हैं। और गर्म पानी ले लेते हैं, गर्म पानी से हम इस आटे को लगाकर रेडी कर देंगे, एकदम सॉफ्ट सा डो लगाएंगे इसका। ये देखिए थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे, क्योंकि हमने दही भी इसमें ऐड किया है ना, तो थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और अच्छे से सॉफ्ट इसका डो लगा लेंगे हम। ये देखिए हमने अच्छे से इसका सॉफ्ट डो लगा कर रेडी कर लिया है। ये देखिए गाइस, इसका सॉफ्ट डो लग चुका है। अभी हम इसमें क्या करेंगे अपना, ये देखिए, चलिए इसको ढक के रख देते हैं, इसको रेस्ट होने देते हैं। अभी हम अभी अपनी बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो ये देखिए हम chole बना रहे हैं ना, इसमें चार से पाँच मेरे पास छोटे वाली प्याज थी, तो हम इसको चॉप कर लेंगे। इसको चॉप करके अच्छे से चॉपिंग कर लें, मतलब पहले इसको छीन के छील के रेडी कर लेंगे। थोड़ा सा मैंने लहसुन ले लिया और एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया। तो मैं लहसुन छी अदरक छील रही थी। हल्का सा ये थोड़ा सा गंदा टाइप का था, मिट्टी मिट्टी सी लगी हुई थी, थोड़ा सा इसका छिलका भी थोड़ा हार्ड लग रहा था, तो मैंने उसको निकाल दिया। तो ये देखिए ये हमारी प्याज भी कट हो चुकी है, मैंने रफली कट कर लिया है। इनको मैं चॉपर में डाल के चॉप कर लूँगी। मैं चॉप चॉपर निकाल लेती हूँ अपना और इनको चॉप कर लेती हूँ। और प्लीज़ गाइज़ मेरी रेसिपीज़, मेरी वीडियोज़ थोड़े भी हेल्पफुल आपको लगते हैं तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए ये भी हमारे चॉप हो चुके हैं, तो इनको निकाल लेते हैं। इसके बाद हम आगे टमाटर भी इसमें चॉप कर लेते हैं। मैंने चार मीडियम साइज़ के इसमें टमाटर लिए हैं और इनको भी हम चार से पाँच मैंने हरी मिर्ची ली है, तो इसमें भी रफली चॉप काट के इसमें डाल लेंगे और फिर इसको चॉप कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इनको भी अच्छे से चॉप कर लिया बारीक। आप इसमें पेस्ट भी बना के डाल सकते हैं आप, लेकिन ऐसे दरदरा मसाला बना के डालते हैं ना तो बहुत गजब का टेस्ट इसका इसका आता है। जब मैं chole बना रही थी ना, पूरे घर में खुशबू आ रही थी, इतने टेस्टी ये बने थे, इतने मतलब बहुत शानदार बने थे। तो ये देखिए मैंने कुकर भी देख लिया, इसमें विसल आ चुकी थी, हल्का सा प्रेशर अभी भी है इसमें, तो वो निकाल लेंगे और उसके बाद इसको चेक कर लेते हैं कि हमारे chole पके कि नहीं पके।
तो हमारे chole देखिए, मैं कुकर खोल लेती हूँ, हल्का से इसमें भाप थी तो मैं इसको हाथ से ऐसे प्रेस करके निकाल रही थी, क्योंकि गर्म है ना और मुझे थोड़ा जल्दी भी शाम का टाइम है, क्योंकि मैं ये डिनर में बना रही हूँ, क्योंकि हसबैंड दोपहर में ऑफिस रहते हैं, बच्चे भी स्कूल में रहते हैं, तो शाम को टाइम लगता है, कुछ अच्छा सा खाने का मन था तो चलो शाम को ही बना लेते हैं। ये देखिए मैं दिखा रही थी कि अच्छे से हमारे पक चुके हैं। चलिए अब इनको बना लेते हैं। तो मैंने गैस चालू कर दी है, कढ़ाई रख देते हैं और इसमें हम डाल देते हैं तीन से चार चम्मच सरसों का तेल। जैसे कि आप लोग अगर मुझे देखते हैं पहले से तो जानते ही हैं कि हम लोग ज़्यादा खाना, ज़्यादातर क्या ज़्यादा मतलब सारा ही खाना सरसों के तेल में ही बनाते हैं और हमें वो अच्छा भी लगता है। तो ये देखिए एक छोटा चम्मच मैंने इसमें जीरा ऐड कर दिया और कुछ खड़े मसाले जैसे कि एक दालचीनी का टुकड़ा, दो तेज़पत्ता, चार काली मिर्च, एक बड़ी इलायची और दो लौंग, ये भी मैंने इसमें ऐड कर दी है। तो चलिए इनको हल्का सा भुनने देते हैं और उसके बाद हम इसमें अपना प्याज ऐड कर देंगे। तो ये देखिए गाइस, इसमें मैंने अपना ये प्याज ऐड कर दिया है और प्याज को भी ना अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा जलाना नहीं है, बस हल्का सा गोल्डन ब्राउन इसको करना है। बहुत टेस्टी, जब तक मसाले अच्छे से नहीं पकते सब्जियों का टेस्ट नहीं आता। देखिए कुछ टाइम इसको पकते हुए हो चुका है। तो चलिए हम आगे से इसमें अभी अपने मसाले ऐड कर देते हैं। वही बेसिक से मसाले, ज़्यादा कुछ इसमें ऐड नहीं करना है, बस हम वही बेसिक मसाले जैसे कि एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छो एक पिंच हींग, एक छोटा चम्मच इसमें हम सफ़ेद नमक ऐड करेंगे जो रेगुलर हम नमक खाते हैं वो, और एक छोटा चम्मच इसमें ब्लैक सॉल्ट ऐड करेंगे, काला नमक। इससे गजब का टेस्ट आता है। बिलीव मी गाइस, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस तरीके से chole, जो कि बहुत टेस्टी लगते हैं। जैसे हम ढाबे वगैरह पे खाते हैं ना, उसी टाइप का इसका टेस्ट होता है। तो चलिए इन सभी मसालों को हम अच्छे से भून लेते हैं। आपके पास धनिया पाउडर है तो वो भी डालिएगा, मैंने मेरे पास नहीं है तो मैंने नहीं ऐड किया है। ये देखिए एक छोटा चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया था। इसके अलावा हमें इसमें कोई भी मसाला ऐड नहीं करना और इसी से ये बहुत टेस्टी बनते हैं। अभी हम इसमें अपना टमाटर ऐड कर देते हैं और टमाटर ऐड करने के बाद भी इसको भी अच्छे से हम भून लेंगे जब तक कि इसका तेल सेपरेट ना हो जाए, पूरा तेल किनारों से अलग ना हो जाए, तब तक इसे हमें भूनना है। ये देखिए हल्का सा तेल अलग हो चुका है। अभी हम इसमें डाल देते हैं अपना एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी। ये देखिए आप मेरे तरीके से ये बनाइएगा ना तो बहुत टेस्टी आपके chole बनेंगे, एकदम परफेक्ट। आपको मार्केट या रेस्टोरेंट जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और देखिए ये मैंने इसमें थोड़ा सा चटपटा और खट्टा फ्लेवर देने के लिए ना मैंने इसमें अमचूर पाउडर ऐड किया। एक छोटा चम्मच मैंने इसमें ऐड किया है अमचूर पाउडर। इसको भी हम अच्छे से पका लेंगे।
देखिए, ये हमारा मसाला पक चुका है, आप देख सकते हैं इस पर तेल पूरा ऊपर आ गया है। अभी हम इसमें chole ऐड कर देते हैं। chole ऐड करने के बाद इनको भी ना हम मसालों के साथ एक से दो मिनट तक भून लेंगे, जिससे कि जो हमारे मसालों का फ्लेवर है ना वो chole में अंदर तक चला जाए और इससे टेस्ट उसका और बढ़ जाता है। देखिए, इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे और भूनने के बाद इसको लगातार चलाते हुए भूनेंगे, वरना तो ये नीचे से जल जाएगा फिर। ये देखिए, अच्छे से हमने हमने इसे भून लिया है। अभी हम इसमें क्या करेंगे, अपना पानी ऐड कर देंगे। जितना हमें पानी, जितनी हमें ग्रेवी पतली या गाढ़ी चाहिए उस हिसाब से हम इसमें पानी एडजस्ट कर लेंगे। तो ये देखिए, मसाला थोड़ा सा लगा हुआ था चॉपर में, तो चॉपर में ही करके पानी डाल रही थोड़ा टमाटर वगैरह लगा हुआ था तो वही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। देखिए, मैंने दो इसमें ये ऐड किया और मैंने थोड़ा गर्म पानी इसमें ऐड किया था। गर्म पानी डालने से ना इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर हम मसाले पके हुए हैं और ठंडा पानी ऐड कर देंगे तो उसका टेस्ट थोड़ा सा मिसबैलेंस हो जाता है, तो इस वजह से मैंने इसमें गर्म पानी ऐड किया। चलिए इसको अभी पकने देते हैं लिड लगा के। इसको चार से पाँच मिनट अभी छोड़ेंगे और उसके बाद इसको वापस से चेक करते हैं। तो देखिए, चार से पाँच मिनट इसको हो चुका है और आप देख सकते हैं इसका जो ऑयल था ना, वो तेल था जो, वो सारा ऊपर आ चुका है। इसका मतलब हमारे chole एकदम परफेक्ट पके हैं। ये देखिए, मैं इसको वापस से चला रही हूँ। अभी इसमें फाइनल इसको टच दे देते हैं। इसमें डालेंगे एक चम्मच chole मसाला और हरे धनिया डालकर इसको गार्निश कर देंगे। तो ये देखिए, हमारे ये पक चुके हैं अच्छे से। तो अभी हम इसमें अपने chole मसाला ऐड कर देते हैं। और प्लीज़ गाइज़, मेरी रेसिपीज़, मेरी वीडियो, मेरे cooking vlogs आपको थोड़े भी हेल्पफुल लगते हैं तो मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अपना एक प्यारा सा कमेंट आप करोगे ना तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो ये देखिए, मैंने इसमें डाल दिया और अभी बाद में इसमें डाल देते हैं अपना हरा धनिया जो मैंने वॉश करके कट करके रखा हुआ था। तो चलिए, chole तो हमारे डन हो चुके हैं, इनको निकाल लेते हैं क्योंकि मेरा किचन थोड़ा सा छोटा है तो इस वजह से रखने में प्रॉब्लम होती है। तो ये देखिए, खुशबू देखिए <laughs> आए हैं, लेकिन इनको इन्होंने जब देखा वीडियो बनने तो तुरंत चले गए। चलिए, मस्ती मजाक होते रहते तो मैं अपने chole सारे इसमें भिगोने में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो ये देखिए, जितने इसमें आए इतने, बाकी मैं दूसरे बर्तन में ऐड कर दूँगी। तो चलिए, अभी ना हम इन भटूरों के साथ खाने के लिए थोड़े से चटपटे से एक मिर्ची, तड़का मिर्ची बनाते हैं। पहले मैं प्याज बना लेती हूँ, लच्छा प्याज बनाएंगे। मेरे पास छोटे वाली पे ये है ना, तो इसके साथ अच्छी लगेगी खाने में। छोटी है, बड़ी नहीं है। अब अब इस बार छोटी प्याज आई है। ये देखिए, पानी डाल के इसमें कट करके रख देते हैं, जिससे कि इसका जो प्याज का जो तीखापन होता है ना, वो निकल जाता है अगर प्याज में थोड़ा पानी डाल के रख देते हैं। चलिए, ये मिर्ची हमने बीच से कट करके धुल के बीच से कट कर लेंगे इसको। अगर हम साबुत ही तेल में ऐड कर देंगे तो ये फट जाएगी, फिर ऊपर लगने का डर। तड़का पैन ले लिया है, गैस चालू कर दी है। तो चलिए इसमें थोड़ा सा एक छोटा चम्मच के करीब हम ऑयल डालेंगे और उसमें अपनी मिर्ची ऐड कर देंगे गर्म होने के बाद। ये देखिए थोड़ा सा केयरफुली, क्योंकि मिर्ची चटकती बहुत है, तो थोड़ा पीछे होके अपना कीजिएगा। ये देखिए मैंने इसमें सारी मिर्ची ऐड कर दी, छोटा चम्मच थोड़ा सा इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दिया है। और बस इसको फ्राई होने में देखिए एक मिर्ची को इतना जल्दी तो नीचे भी गिर गई है। तो ये देखिए मिर्ची हमारी फ्राई हो चुकी है। और उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा नींबू ऐड करना, जल्दी है ना तो मैंने इसके बीजे भी नहीं गाए, बाद में जब मैं इसको सर्व करूँगी तो इसके बीजे निकाल दूँगी। गैस बंद करके इसमें नींबू ऐड कर दिया है। चलिए इसको अब साइड में रख लेते हैं और अपने नान रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए मेरा आटा हो चुका है। मैं इसको एक बार और मसल रही थी और एक छोटा लोई के बराबर जैसे हम रोटी बनाते हैं सेम उसी टाइप से हम इसको बना लेंगे। सूखे आटे में लपेटेंगे और थोड़ा सा इसको बना लेंगे। देखिए मैंने गेहूं के आटे से मैं बना रही हूँ नॉर्मल, ये कोई मैदा वगैरह मैंने यूज़ नहीं किया है। और आप देखना इसका टेस्ट बहुत गजब का होता है। मैदा जितना हम अवॉइड करें उतना कर ही सकते हैं, क्योंकि मैदा हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। तो ये देखिए इसका पहले छोटा सा एक लोई बनाएंगे और उसके ऊपर ना मैं ब्रश से हल्का सा ही एकदम घी लगा दूँगी, देसी घी। मैं देसी घी में बना रही हूँ। तो इसको अच्छे से फोल्ड करेंगे, जैसे हम पराठे बनाते हैं उसी टाइप से इसको बनाएंगे। और इसको अच्छे से बेल लेंगे, सूखे आटे में लपेट कर बेल लेंगे। आप इसको गोल शेप में भी बोल सकते, बेल सकते हैं, ओवल शेप में भी बेल सकते हैं, जैसा आपका मन हो वैसा बेल। देखिए मैंने ओवल शेप में थोड़ा बेल लिया है और थोड़ा इसको डेकोरेट कर देते हैं, मतलब सजा देते हैं। तो मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता ले लिया है और थोड़े से सफ़ेद तिल ले लिए हैं। ये देखिए ये सफ़ेद तिल हैं, जिसको सेसमे सीड्स भी बोला जाता है। तो ये देखिए मैंने ये इस पर स्प्रिंकल कर दिए, मतलब छिड़क दिए हैं। और इसको एक बार बेलन से और चला के इस पर पूरा सेट कर लें, जिससे कि हम तवे पे इसे डालें तो ये निकले ना। तो ये देखिए पूरा ये चिपक चुके हैं, अभी इस पर लग गए हैं अच्छे से। चलिए इसको सेक लेते हैं। और आप जैसे मैं मेरे तरीके से अगर आप बनाओगे इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप ऐसे बनाओगे तो आपके नान और छोले एकदम परफेक्ट बनेंगे और आप कोई बिलीव ही नहीं करेगा इस इनको आपने घर पे बनाया है। तो ये देखिए साइड से मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है। मैंने तवा पहले ही गर्म होने रख दिया था ना, तो हल्का सा तेज़ हो चुका था, लेकिन हल्के धीमे आंच पे करना था, हल्के एक साइड से लग चुका है, लेकिन कोई नहीं, ये सब तो होता ही रहता है किचन में। तो ये देखिए हल्का सा ब्रश से इसको घी लगा देंगे और अलट पलट के इसको अच्छे से क्रिस्पी होने तक, गोल्डन चित्ती आने तक दोनों साइड से सेक लेंगे। ये देखिए हल्की सी गोल्डन चित्ती इस पर आ गई है। इसको अच्छे से अलट पलट के हम सेक लेंगे। देखिए हमारा नान सेक कर रेडी हो चुका है। मैं इसको दोबारा से इसको एक बार क्रिस्प कर रही हूँ, इसको निकाल लेते हैं और अपना दूसरा नान भी इस पर ऐसे ही सेक कर रेडी कर लेते हैं। देखिए इसको निकाल लेते हैं और दूसरा नान भी अपना रेडी कर लेते हैं।
अगर थोड़े सी बातों का ध्यान रखा जाए ना तो हम घर पर एकदम परफेक्टली अच्छे से खाना रेस्टोरेंट जैसा बना सकते हैं। इसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होते। और ये ना मार्केट के खाने से जैसे रेस्टोरेंट वगैरह भी खाने वो कभी कभी तो चलता है कभी कभी सब लोग खाते हैं, लेकिन हमेशा ही अगर खाते हैं तो वो अनहेल्दी होता है। घर में हम बहुत अच्छे तरीके से इसको बना लेते हैं। देखिए जो हमने प्याज थी, इनका पानी निकाल दिया, उसमें एक चम्मच मैंने हरी चटनी डाल दी। ये अपने रख लिए हैं chole, टेम्पटिंग टेम्पटिंग टेस्टी से chole. देख के ही मुँह में पानी आ रहा है ना गाइस, किस किस के मुँह में पानी आ रहा है वो बताइएगा। तो चलिए ये मस्ती तो हो गई। ये मैंने मिर्ची फ्राई रख ली है और मैंने आलू मटर की सूखी सब्जी भी बनाई थी, तो वो भी मैंने इसमें रख ली अपनी थाली में। ये देखिए मैंने आलू मटर की सूखी, इसमें कुछ भी नहीं है, हल्दी, नमक और हरी मिर्च, तीन चीज़ों के अलावा इस सब्जी में और कुछ भी नहीं है। और ये मेरे बच्चों को बहुत पसंद है, खासकर मेरी बेटी को। मेरी बेटी की ये फेवरेट है, उसको बहुत पसंद है। ये देखिए ये अपने नान में दिखा रही थी, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट से नान। तो चलिए इनको भी हम अपनी प्लेट में रख लेते हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी आज की ये थाली, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए फिर मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए बाय बाय, जय श्री कृष्णा।